स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ, हमारी जो नेक्स्ट पोएम है second poem Fire and Ice. बेटा Fire and Ice जो है ये पोएम लिखी है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने डस्ट ऑफ स्नो भी लिखी थी और नाइन्थ में भी आपने एक पोएम पढ़ी थी the road not taken, वो भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने ही लिखी थी। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो हैं वो अमेरिकन पोएट हैं और रियलिटीज़ ऑफ लाइफ के बारे में लिखते हैं। Fire and Ice यहाँ पर यूज़ हुआ है सिंबॉलिक यानी प्रतीक के तौर पर। फायर का मीनिंग वैसे तो आग होता है, बट यहाँ पर डिज़ायर या पैशन के लिए यूज़ हुआ है। किस चीज़ की डिज़ायर? पावर की, ठीक है, किसी भी चीज़ की हो सकती है, मनी की हो सकती है, पावर की हो सकती है। तो उस रेफरेंस में यहाँ पर फायर यूज़ हुआ है। सेकंड जो है आइस। आइस यहाँ पर हेट्रेड के लिए, घृणा के लिए यूज़ हुआ है। तो अब हम इसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे, उसके बाद स्टेंजा वाइज इसकी एक्सप्लेनेशन हो करेंगे। तो यहाँ पोएट जो है संसार के अंत के बारे में बात करते हैं और इसमें दो तरह की विचारधाराएं प्रदर्शित की गई हैं, जिसमें एक विचारधारा ये है कि संसार का अंत जो है वो आग से होगा और दूसरी विचारधारा बेटा ये है कि संसार में विनाश का कारण जो है वो बर्फ होगी। तो कवि कहते हैं कि कवि उन्हें आग में विश्वास है, यदि संसार का दो बार विनाश हुआ तो बर्फ के द्वारा इसका विनाश भी पर्याप्त कारण होगा, यानी बर्फ से भी हो सकता है और आग से भी हो सकता है। अब कैसे, तो एक बार मैं रिसाइट करूंगी पोएम, ठीक है, और एक्सप्लेनेशन हम फिर उसके बाद करेंगे। Some say the world will end in fire, some say in in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. तो बेटा कवि जो हैं वो ये कहते हैं कि some say the world will end in fire, कि कुछ व्यक्ति जो हैं वो कहते हैं कि इस संसार का अंत जो है वो फायर से होगा, आग से होगा। कैसे? फायर का मीनिंग क्या मैंने बताया था आपको कि डिज़ायर, पावर की डिज़ायर, धन की डिज़ायर, किसी भी चीज़ की डिज़ायर जो है वो अगर बहुत ज़्यादा अत्यधिक हो जाती है तो वो विनाशकारी होती है। तो कवि कहते हैं कि संसार जो है इस फायर से, यानी जो डिज़ायर की हमारे अंदर फायर है या आग है, उससे भी संसार ख़त्म हो सकता है। सम से इन आइस, और कुछ कहते हैं कि ये बर्फ़ से ख़त्म होगा। जैसे कि उन्होंने आगे कहा from what I have tasted of desire, कि उन्होंने इसका स्वाद चखा है, इच्छा का, डिज़ायर यानी इच्छा का स्वाद चखा है। I hold with those who favour fire, इसलिए मैं उन लोगों के साथ हूँ जो आग का पक्ष लेते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट जो स्टेंजा है इसमें उन्होंने किसकी फेवर की है, किसके पक्ष में वो गए हैं, फायर के। फायर यानी डिज़ायर या पैशन के, कि हमारी अत्यधिक चाह है किसी भी चीज़ की, उससे हम विनाश की तरफ बढ़ते हैं। But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. अब दूसरे स्टेंजा में वो कहते हैं बट परंतु if it had to perish twice, कि अगर संसार का अंत दो बार हुआ, I think I know enough of hate, तो मैं घृणा को भी जानता हूँ। यानी जो हर व्यक्ति कोई ना कोई किसी भी चीज़ के लिए बिना किसी कारण के किसी से भी घृणा करता है, उसको भी कवि जानते हैं। To say that for destruction ice is also great, तो उन्होंने कहा कि विनाश के लिए बर्फ़ भी, यानी वो घृणा, वो पत्थर दिली भी काफ़ी है। कई बार ऐसा होता है ना कि बिना किसी कारण के हम किसी से भी घृणा करने लग जाते हैं, कोई भी कारण हो सकता है उसका। Is also great and would suffice, तो वो कहते हैं कि ये भी इस उद्देश्य के लिए पर्याप्त है। सफिक्स का मीनिंग होगा पर्याप्त। तो दोनों स्टेंजाज में कवि ने ये कहने की कोशिश की है कि फायर और एंड आइस जो हैं वो धरती के विनाश का कारण बनेंगे। हमारी अत्यधिक इच्छाएँ या हमारी अत्यधिक पत्थर दिल हो जाना, घृणा हो जाना हमें एक दूसरे से, वो दोनों कारण संसार को ख़त्म कर सकते हैं। अब हम बेटा इसके देखेंगे कि इसमें राइमिंग स्कीम कौन सी यूज़ हुई है। राइमिंग स्कीम बेटा इसमें मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि राइमिंग स्कीम देखने का तरीका ये है कि हम इसकी साउंड चेक करते हैं, यानी बोल के देखेंगे और जो वर्ड्स एक जैसे राइम करेंगे, जिनकी रिदम एक जैसी होगी, उनको मार्क करेंगे। Some say the world will end in fire, some say in in ice, from what I have tasted of desire, I hold with those who favour fire. अब देखो fire, ice, desire and fire, तो क्या साउंड आ रही है? फायर, डिज़ायर एंड फायर, इन तीनों की एक जैसी है तो तीनों पे ए मार्क होगा और आइस बी, तो ए बी ए ए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, but if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. अब देखिए twice, hate, ice, great, suffice, यानी twice A, hate B, ice फिर ए, ग्रेट बी, सफिक्स फिर ए, ठीक है। तो ये इसकी राइमिंग स्कीम हुई। अब बेटा इसमें पोइटिक डिवाइसेस कौन कौन सी यूज़ हुई हैं? पोइटिक डिवाइसेस बेटा इसमें यूज़ हुई है। सबसे पहले तो पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन होता है जब भी हम नॉन लिविंग थिंग्स को, यानी जो जीवित चीज़ें नहीं हैं उनको ह्यूमन बीइंग का दर्जा दे देते हैं, यानी उनको मानव का दर्जा दे देते हैं, उनको संबोधित करके बात करते हैं, तो वो पर्सोनिफिकेशन होता है। तो यहाँ पे Fire and Ice यानी बर्फ़ को और आग को, दोनों को पर्सोनिफाई किया है कवि ने, उनको संबोधित करके, उनको यूज़ करके बात की है, तो ये पर्सोनिफिकेशन हुआ। एलिट्रेशन यानी जब एक जैसी साउंड बार बार आए, फर्स्ट लाइन में ही देखिए सम से, सेकंड में देखिए सम से, तो ये एलिट्रेशन हुआ, ठीक है। सेकंड जो हमारी पोइटिक डिवाइस होगी वो एलिट्रेशन है। अब थर्ड, थर्ड बेटा जो है वो इसमें है एंजैबमेंट। एंजैबमेंट कैसे है? जहाँ पर कॉमाज नहीं आते, कॉमाज या फुल स्टॉप नहीं आए और बात चलती रही। जैसे I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great, enjambment है, ठीक है। तो ये तीनों लाइनों में एंजैबमेंट हुई। तो तीसरी हमारी पोइटिक डिवाइस जो हुई वो एंजैबमेंट हुई। अब इसके साथ साथ इसमें एनाफोरा भी है। एनाफोरा कैसे है? जैसे दो बार एक सेम, दो लाइनों में सेम वर्ड्स हैं, सम से एंड सम से, तो एनाफोरा। तो टोटल जो हमारे इसमें पोइटिक डिवाइसेस यूज हुए हैं वो चार हैं, पर्सोनिफिकेशन, एलिट्रेशन, एंजैबमेंट एंड एनाफोरा। ठीक है बेटा, thank you बेटे।